नए वीडियो में आपका स्वागत है अभी यहां बिर्ला मंदिर के सामने हूँ जेपूर में और यहां सी यह वीडियो सुरू करेंगे और वेसाली नगर तक जाएंगे पूरा वीडियो देखें मज़ा आएगा आए यह वीडियो सुरू करते हैं यह आपके स्क्रीन पे जेपूर डेवलोप्मेंट अथोर्टी जेडियो का ओफिस काफी बड़ा ओफिस और यह जंडा लगा हुआ है राम किसोर व्यास बावन और यह बावानी सिंग रोड अमबेड कर सर्किल तक यह जाती है आई कोड के पास अमबेड कर सर्किल और यह यह का बिड़ला मंदिर और यह यहां उपर एक पुराना राजा का महल और उसके अंदर एक मंदिर और यह दी बात करें यहां पर तो यह जेलन्द मार्ग है जो यह ट्राफिक चल रहा है इधर एरपोर्ट से यह जेलन्द मार्ग शुरू होता है और सामने यह आगे सीधा सिटी में पहुंच जाता है और सीधी रोड इस रोड की बात करें दिये शानती पत है जो आगे जुहार नगर तक जाता है आईए चलते हैं और ये जेडिये के ओफिस के पास ही दुरलबजी होस्पिटल S.D.M.H. S.D.M.H. संतोखबा दुरलबजी मेमोरियल होस्पिटल और ये इसकी अमरजेंसी यहां से आप इंट्री करके अमरजेंसी में जाते हैं और ये सिधा बावानी सिंग रोड आईए आगे चलते हैं और ये यहां बावानी सिंग सर्किल रामबाग सर्किल सुरी और ये सामने आपके जो जन्डा और ये बिल्डिंग दिखाई दे रही है रिजर्वर बेंकोर इंडिया का ओफिस जेपुर का और ये आगे का व्यूँ है और इधर देखें कि ये स्टेडियम है SMS स्टेडियम आईए आगे चलते हैं और ये सिग्नल से आगे निकलते ही सामने का पुरा साफचुतरा रोड पीन ट्रेक का ये रोड जो अम्बेड कर संकिन सक हमें लेकी जाएगे आईए आगे चलते हैं और ये सामने ये हम लेप्ट में जाते हैं तो विदान सबा है सीरे निकलते हैं सिविल लाइन और राइड जाते हैं तो सची वाले और हाई कोट उच ना ले ये सामने सर्किल है आईए चलते हैं और ये अमबेड कर सरकित जो विदान सबा के सामने है इधर विदान सबा है और ये सामने राजपत इधर से इधर तक और इस साइड में सेंट्रल पार्क है काफी बड़ा पार्क और सामने ये कर बावाच टेक्स ओपिस और उसके साथ हाई कोट आगे और ये पुरा सर्किल का विव आई आगे चलते हैं और ये अमबेड कर सर्किल से आगे निकलते ही इधर हाई कोट बस स्टेंड है और ये इसके सामने इधर भी एक बस स्टेंड हाई कोट के नाम से और सामने बारत जोडो सेतु जो काफी लंबा ब्रिज इसी ब्रिज के उपर से हम चलेगे और इधर ये LIC का ओपीस है आईए आगे चलते हैं और ये इसी ब्रिज से शैकार बहुन है इधर निचे इसके शैकार सर्किल और ये सामने होटल बड़ा सा और इधर ये सोपिंग माल है आईए आगे चलते हैं और यहां से ये दि देखें तो ये उपर ब्रिज मेट्रो का अभी एक ब्रिज पे हम कड़े हैं उसके नीचे और उसके नीचे रोड है और सामने जेपुर मेट्रो आपके सामने आ रही है चार डबों की ये मेट्रो जो अभी आपके सामने आपके स्क्रीन पे हैं और ये बड़ी चोपड से हवा मेल से और आगे मान सरौर तक चलती है और ये सामने राम नगर स्टेशन है आईए आगे चलते हैं और अभी हम सोडाला पहुंच गए हैं ये नीचे सोडाला सामने ये मेट्रो का लाइन और ये एलेवेटेड रोड जिस पे हम चलकी आएं बिल्कुल नया रोड अभी बना आई है और साथ आठ किलोमेटर का ये पूरा रोड जो आपको निचे के ट्राफिक से बचा देता है अभी अभी इसका उद्गाटन हुआ है पिछे दो तिन म एलेवेटेड रोड जो अजमेर रोड से वेसाली की तरब से और इधर अजमेर पुलिया तक मिलाता था जो च्छे किलोमेटर का था आई आगे चलते हैं वेसाली की तरब और यहां ये एलेवेटेड रोड नीचे नीचे वाली रोड पे मिल जाती है जो सोडाला की तरब से जाती है यह आपको उपर उपर लेगी जाती है और यह यहां पर अभी है नया एक shopping mall बढ़ा है काभी बड़ा ग्रांड अनुकम पांग अभी अभी बढ़ा आए काभी बढ़ा है इसके अंदर भी बड़े-बड़े आपे हैं और यह आगे की तो डाला का सब्सिमंडीं अंध़ कि आए आगे चलते हैं बेश्याइवल गरुड़े नायरील पाणनी सिगनल जिसे यदि यहां हम बात करें तो सिधा निकलते हैं तो अजमेर रोड आईए और यहां से राइट गुमेंगे तो वेसाली नगर को जाते हैं जो ड्वाड़ा आता है और खाती पुरा आता है आईए हमें यहां से राइट चलना इस सिंग्नल से और यह उपर एलेवेटेड रोड जो थोड़ा आगे से शुरू होता है जो आगे आपको अजमेर पुलिया तक ले की जाता है 6-7 किलोमेटर गाई है आईए हम वेसाली की तरफ यहां से लेट चलते हैं और यह सिंग्नल से राइट निकलते ही इदर यह एक शोरूम है पी एल का और यह वेसाली को जाता हुआ रोड आईए आगे चलते हैं और यह यहां एक LMB लक्समी मिस्टान बंदार जो जोहरी बजार का है फेमस है वो यहां भी है काफी पुराना यह ब्रांड 1727 से यह देपुर में काम कर रहे हैं जबी यह एक विसाली में विद्युत नगर में भी आगया है यह विद्युत नगर भी है आईए आगे चलते हैं और यह बान नगर का मार्केट विसाली का बान नगर इसके पीछे बान नगर है और यह सामने का आईवे आईए और आगे चलते हैं और अभी आगए हैं गांधी पत पे गुरु जंबेश्वर नगर ए में ये गेट नमर चार इनका और ये गांधी पत वेसाली नगर का काफी लंबा रोड गांधी पत के नाम से आईए आगे चलते हैं और ये डॉक्टर महमद हभीब का फाम आउस गांधी पत के उपर ही ट्विन्स रोड के उपर और ये सामने गांधी पत और ये यहां चंदा टावर गांधी पत का आईए आगे चलते हैं और ये गांधी पत का क्राउन स्क्वाइर और ये अगरवाल केटरस तो इस वीडियो को यही तक रखेंगे बहुत बहुत धन्यवाद आपने पुरा वीडियो देखा इसके लिए अगले वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे तब तक आप अपना और अपनों का ध्यान रखें यदि चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब जरूर कर देना जय हिंज जय भारत